रिसेंटली मेरा एक बहुत बड़ा भ्रम टूट गया और एक बहुत बड़ी मिथ जो मेरे अंदर बसी हुई थी वो बहुत बुरी तरह से टूट गया और चकनाचूर हो गया। आप में से बहुत सारे लोगों के अंदर ये मिथ ज़रूर होगा। मैं आज से नहीं, जिस वक्त मैं आई थिंक क्लास नाइन्थ या टेंथ में था, उस वक्त से मेरे माइंड में बस एक बात चलती रहती थी कि काश कुछ ऐसा हो जाए कि मैं Overnight Success बन जाऊँ, मेरी लाइफ में Overnight Success आ जाए, मैजिक हो जाए कुछ ऐसा कि मैं अचानक सक्सेसफुल बन जाऊँ या का एक सक्सेसफुल बन जाऊँ। बट बहुत ही दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि ऐसा कुछ भी नहीं होता है। और हम में से बहुत सारे लोग अपनी लाइफ को इसी तरह से गुजार देते हैं कि कहीं ना कहीं कुछ तो ऐसा जादू हो जाए कि हम लोग सक्सेसफुल बन जाएं और हम लोग फेमस बन जाएं, हमारा खूब नाम हो, खूब सारे पैसे हों, बहुत सारी चीज़ें हों। ऐसे बहुत सारे लोगों का सपना है। बट अनफॉर्चुनेटली ऐसा कुछ भी नहीं होता है। ये बहुत ही दुखद सच बात है और बहुत ही harsh reality है, बहुत हार्श ट्रूथ है। एक्चुअली जो मैजिकल सक्सेस होता है, जो मैजिकल सक्सेस का रास्ता होता है, जो मैंने सीखा है, वो होता है जो काम आप अवॉइड करते हो, जिसका, जिस बोरिंग काम से आप बचते हो, उससे जिससे आप छुपते हो, मैजिकल सक्सेस उसी काम में छुपा हुआ है। एक बहुत ही फेमस कोट है कि the magic you are looking for is in the work you are currently avoiding. मतलब आपकी मैजिक, आपकी लाइफ का जादू और आपका सक्सेस उस काम में छुपा हुआ है जिसको आप अभी अवॉइड कर रहे हो, जिससे आप अभी बच रहे हो। आई थिंक इस कोट में मैं जो इस video में बात कर रहा हूँ उसकी सारी सच्चाई छुपी हुई है। रिसेंटली मैं एक शॉर्ट video देख रहा था एलेक्स होर्मोजी का। एलेक्स होर्मोजी अमेरिका के बहुत बड़े एंटरप्रेन्योर हैं। एलेक्स होर्मोजी बता रहे थे कि आपको सिर्फ 21 पॉडकास्ट चाहिए दुनिया में टॉप 1% पॉडकास्टर बनने में। मैं बोल रहा हूँ कि भाई एलेक्स होर्मोजी ऐसा क्यों बोल रहे हैं, मैं शॉक हो गया। फिर एलेक्स होर्मोजी डेटा बताते हैं कि दुनिया के 90% पॉडकास्टर 5 से ज़्यादा पॉडकास्ट नहीं कर पाते और दुनिया के 95% यानी मोस्टली पॉडकास्टर 20 से ज़्यादा पॉडकास्ट नहीं कर पाते अपनी पूरी लाइफ में। और जो बंदा 20 से पार हो जाता है यानी कि इक्कीसवां बाईसवां कर लेता है और आगे चला जाता है, वो 1% पॉडकास्टर में आ जाता है। काफ़ी हैरानी वाली बात है। मैजिकल सक्सेस का जो रास्ता होता है वो बहुत ही बोरिंग, बहुत ही अनोइंग काम से होता है। मतलब हमें वो काम हर दिन करना पड़ता है और शुरुआत में जब वो काम करते हो आपको प्रेस करने वाला कोई नहीं होता, आपको अप्रिशिएट करने वाला कोई नहीं होता है, आपको मोटिवेट करने वाला कोई नहीं होता है। आपको अपने अंदर से motivation लाना पड़ता है, अपने अंदर से इंस्पिरेशन लाना पड़ता है, क्योंकि ये शुरुआत बहुत ज़्यादा हार्ड होता है। सो जो मैजिकल सक्सेस की बिल्डिंग होती है, मैजिकल सक्सेस की जो इमारत होती है, Overnight Success की जो इमारत होती है, वो बनता है हर दिन छोटे-छोटे बोरिंग ईंटों से, जिसको हम बोरिंग काम बोलते हैं। छोटे-छोटे बोरिंग ईंटों से जब हम करते जाते हैं साल दर साल, महीनों दर महीना, उसके बाद जाकर मैजिकल सक्सेस होता है। और हमें लगता है कि हम कुछ दिन करेंगे, एक महीना करेंगे, दो महीना करेंगे, एक हफ्ता करेंगे तो हमें लगता है कि हमें मैजिकल सक्सेस मिल जाएगा। ऐसा कुछ भी नहीं होता। Overnight Success के लिए कई सालों लगते हैं, तब जाकर Overnight Success मिलता है। आपने यूट्यूब पर एक यूट्यूबर का नाम सुना होगा जो फिटनेस इन्फ्लुएंसर हैं, अंकित बैनपुरिया, बहुत ज़्यादा फेमस हो गए आजकल। तो अंकित बैनपुरिया जी के बारे में लोगों को लगता है कि उनको अचानक Overnight Success मिल गया क्योंकि उनकी वीडियो पर बहुत ज़्यादा व्यूज़ आने लगे, बहुत ज़्यादा एंगेजमेंट होने लगी। बट आप अंकित बैनपुरिया की स्टोरी जाकर देखो, आपको पता चलेगा कि Overnight Success कुछ नहीं होता है। वो बंदा आज से नहीं, दस बारह साल पंद्रह साल से लगा हुआ है, तब जाकर हमें लगता है कि आज Overnight Success मिल गया, जबकि वो Overnight Success आया है उन दस सालों से, उन बारह सालों से, उन बारह सालों के कामों से, उन बारह सालों की मेहनत से, मुशक्क़त से और डेडिकेशन से। The war of art book में स्टीवन प्रेसफील्ड बताते हैं, आपकी सक्सेस में सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट ये है कि आप हर दिन बैठ करके वो बोरिंग काम करते हो या नहीं, नो मैटर आपका मूड कैसा है, नो मैटर आपके इमोशंस कैसे हैं, आपकी फीलिंग्स कैसे हैं, मैटर ये करता है आपकी मूड चाहे कैसी भी हो, लेकिन आपको वो काम करना है। और जब हम वो काम रेगुलरली करते हैं, हर दिन करते हैं, तब हम लोग एक कैरेक्टर बन जाते हैं, एक ऐसा कैरेक्टर जो सक्सेसफुल बनने के लिए एलिजिबल है। और वो छोटे-छोटे बोरिंग काम और हर दिन जो बोरिंग काम होते हैं वो आखिर में कंपाउंड हो जाते हैं, और कंपाउंड होकर के जो लास्ट में जो बिल्डिंग बनाते हैं सक्सेस का, वो छोटे-छोटे बोरिंग काम है। और वही हमें लगता है कि Overnight Success है। So there is nothing as overnight success. So this is FARHAN SHAMIMI, thank you so much.